Hello friend, welcome to study with saudagar. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग samikaran का हल करना सीखेंगे, यानी x का मान nikalna सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है two x plus five equal to fifteen. इससे हमको क्या करना है, ओनली फॉर x का मान निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो हम लोग लिखेंगे two x plus five equal to fifteen. देखिए यहाँ पर दो कास्ट का है, यानी यहाँ पर एक है ओनली फॉर डिजिट है और एक में है जिसमें x लगा हुआ है, यानी ए बी सी डी का कोई भी पद लगा रहेगा उसको चर बोलते हैं और जो खाली रहेगा उसको अचर बोलते हैं। तो यहाँ पर अचर क्या है, तो पाँच और पंद्रह है, दोनों को एक जाति में हम लोग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए टू एक्स लिख देंगे, प्लस में पाँच है, बराबर के उस पार जाएगा तो माइनस पाँच हो जाएगा। तो हम लोग लिखेंगे बराबर पंद्रह प्लस पाँच है, उधर जाएगा तो माइनस पाँच। तो यहाँ से ये हो जाएगा टू एक्स बराबर पंद्रह में से जब पाँच घटाएंगे तो हमें दस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। तो हम लोग दस को लिख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर टू एक्स बराबर दस है, हम लोग लिख सकते हैं x बराबर दस को उसी साइड रहने देंगे और दो गुना में है तो उधर बराबर के उस पर जाता है तब हो जाता है भाग में। तो हम लोग दो से क्या देंगे, भाग दे देंगे। तो यहाँ पर दो से जब भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच। इस तरह आप आसानी से x का मान निकाल सकते हैं। यदि आप लोग इसमें नहीं समझे होंगे तो मैं यहाँ पर चारों प्रश्न लिए हैं, चारों प्रश्न आप लोगों को जरूर देखना है, क्योंकि चारों प्रश्न में अगर आप देख लेते हैं तो x का मान आसानी से निकाल पाइएगा। तो यहाँ पर दूसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। इसमें बोला गया है five x plus two equal to three x plus ten. तो यहाँ पर हम लोग करेंगे फाइव एक्स, देखिए हम लोग डायरेक्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री एक्स उस साइड है, उसको हम लोग इस साइड बुलाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में होगा, माइनस थ्री एक्स बराबर उस साइड टेन है, टेन को लिख देंगे प्लस में, और यहाँ प्लस टू है उधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माइनस टू। यानी हम लोग लिख सकते हैं फाइव एक्स में थ्री एक्स घटाएंगे तो कितना बच जाएगा, टू एक्स बच जाएगा, और दस में से दो घटाएंगे तो आठ बचेगा। कितना बच गया, आठ। जब टू एक्स बराबर आठ हो गया, हम लोग लिख सकते हैं x बराबर आठ बटे दो, x बराबर आठ बटे दो लिखेंगे और आठ में दो से जब भाग देंगे तो हम लोग क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। यानी दो से जब इसमें भाग देते हैं तो हमें चार प्राप्त हो जाता है, यानी x का मान जो हो जाएगा वो हमें चार आ जाएगा। आइए अब हम तीसरे और चौथे प्रश्न को करते हैं। उससे पहले यदि आप लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम लोग यहाँ पर देखिए तीसरा प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न में कहता है x बटे थ्री प्लस एक्स बटे फोर इक्वल टू सेवन। तो हम लोग क्या करना है, दोनों का एलसीएम ले लेना है। ले लेंगे एलसीएम तो हमें आ जाएगा एलसीएम कितना, बारह। तीन और चार का जब एलसीएम लीजिएगा तो आपको आएगा बारह। अब क्या करते हैं, तीन को इससे भाग देते हैं, तीन चौके बारह, और इसकी इसीलिए हम लोग चार से x को गुना करेंगे, तो चार गुना x करेंगे तो चार एक्स हो जाएगा, प्लस चार तिया ही बारह, इसलिए तीन से इसको भी गुना कर देंगे, तीन गुना x करेंगे थ्री एक्स, बराबर में सात है तो हम लोग सात लिख लेंगे।
अब देखिए दोनों को जब ऐड करेंगे तो हमें कितना आ जाएगा, चार तीन सात एक्स, ठीक, बटे बारह बराबर कितना, सात। और आप लोग जानते होंगे जब बटे में रहता है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुने में हो जाएगा, क्या हो जाएगा, गुनाम हो जाएगा। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं सात एक्स बराबर सात गुने बारह। एक बात और जान लीजिए, अगर बराबर में रहे और तो भी काट सकते हैं आप लोग, या इसी को बटा ले जाइएगा तो नीचे ही होगा, तो हम लोग डायरेक्ट रूप से एक सात इधर भी है और सात इधर भी काट सकते हैं, बराबर में भी रहेगा तो कट सकता है। तो यानी x का मान जो आ जाएगा बारह आ जाएगा, x का मान हमें कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। अब ये लास्ट प्रश्न को देखते हैं, कहता है चार बटे एक्स प्लस तीन बटे एक्स बराबर चौदह। तो हम लोग यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो एक्स, एक्स का एलसीएम एक्स ही आएगा, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा चार प्लस तीन बराबर चौदह। यहाँ पर जब दोनों का योग करते हैं तो सात बटे एक्स हो जाता है बराबर चौदह। और अभी हमने तुरंत ही बताया, इसको लिख सकते हैं सात बराबर चौदह गुना एक्स लिख सकते हैं। हमें x का मान ज्ञात करना है, हमें किसका मान ज्ञात करना है, x का। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेते हैं। देखिए इससे अगर काटेंगे तो कट भी सकता है, इसको काटेंगे तो सात एकम सात, सात दूनी चौदह, यानी इसको हम लिख सकते हैं एक बराबर टू एक्स। कैसे हमने लिखा, क्योंकि एक बार में ये कटा था और यहाँ पर दो बार में, तो इसलिए दो गुना एक्स करेंगे टू एक्स हो जाएगा, एक बराबर टू एक्स। अब हम लोग करेंगे एक्स बराबर, इसी को एक्स बराबर लिख सकते हैं, एक पहले से था और दो इसके गुना में है तो ये बटाम हो जाएगा, यानी x का मान आपको कितना आ जाएगा, एक बटे दो। इस तरह आप आसानी से इस तरह के प्रश्न को बना सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।